इंडियन सोसाइटी ऑफ एनेस्थीसियोलॉजिस्ट nagpur city branch 24 से 26 सितंबर 2021 तक आईएसए महाराष्ट्र स्टेट चैप्टर का आईएसए कॉम महा 2021 nagpur के राज्य स्तरीय 22वें वार्षिक सम्मेलन का आयोजन कर रहा है।
कोविड 19 महामारी पर विचार करते हुए डिजिटली होस्ट किया जाएगा। इस सम्मेलन का उद्देश्य सभी कोविड योद्धाओं को श्रद्धांजलि देना है। साथ ही भारत के सभी लोगों को न केवल कोविड 19 महामारी में बल्कि हर सर्जरी के सुचारू संचालन, दर्द से राहत और आईसीयू में गंभीर रोगियों के प्रबंधन में एनेस्थीसियालॉजिस्ट की बहुविषयक भूमिका को बताना भी है, ताकि लोग इससे कुछ सीखें और एक बेहतर बदलाव की ओर बढ़े। आयोजन सचिव डॉक्टर शीतल दलाल ने बताया कि यह सम्मेलन एनेस्थीसिया के क्षेत्र में विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य संकायों और विशेषज्ञों द्वारा उद्देशात्मक वार्ता डिजिटली होगी। तनाव प्रबंधन, कठिन वायु मार्ग, आईसीयू में यूएसजी और पेरीऑपरेटिव हेमोडायनामिक निगरानी पर विभिन्न कार्यशाला आयोजित की जाएगी। इन वाद विवादों के अलावा केस परिदृश्य, विभिन्न शैक्षणिक प्रतियोगिताएं जैसे इंटर कॉलेजिएट पीजी स्क्रीन प्रतियोगिता, पेपर और पोस्टर प्रतियोगिता, जैम सत्र, निबंध और अतिरिक्त इंटर ब्रांच डांस प्रतियोगिता और हॉबी कॉर्नर जैसी गैर शैक्षणिक गतिविधियां एनेस्थीसियालॉजिस्ट को अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए एक और आयाम और अवसर प्रदान करेंगे। वस्तुतः पूरे भारत में हजार से अधिक प्रतिनिधि इस सम्मेलन में भाग लेने जा रहे हैं। सम्मेलन का उद्घाटन केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी भारत सरकार के हाथों 24 सितंबर 2021 को शाम 5 बजे जे आर शॉ हॉल आईएमए परिसर nagpur में डॉक्टर मुरलीधर जोशी की उपस्थिति में किया जाएगा। इस सम्मेलन में doctor Venkatagiri KM ISA national के अध्यक्ष और doctor Naveen Malhotra Sec ISA national MSCISA के अध्यक्ष डॉक्टर मिलिंद पोल, निर्वाचित अध्यक्ष एमएससीआईएसए डॉक्टर मनीषा कटीकर, उपाध्यक्ष एमएससीआईएसए डॉक्टर सीएस चाम और सचिव एमएससीआईएसए डॉक्टर बालाजी आसेगांवकर के साथ एमएससीआईएसए के पदाधिकारी और अन्य मान्यवर इस अवसर पर उपस्थित होंगे। बाइट। इस सम्मेलन को महत्वपूर्ण बनाने के लिए विभिन्न समितियों के अध्यक्ष और सह अध्यक्ष doctor Vishali Shelgaonkar, doctor Pratibha Deshmukh, doctor Umesh Ramtani, doctor Kiran Vyavare और अन्य लोग कड़ी मेहनत कर रहे हैं।
ही महाराष्ट्र राज्यस्तरीय इंडियन सोसायटी ऑफ ॲनेस्थेसिओलॉजिस्ट म्हणजे बधिरीकरण तज्ज्ञांची कॉन्फरन्स आहे. अ, यामध्ये हजारपेक्षा जास्त अ, डॉक्टर्स ॲनेस्थेसिओलॉजिस्ट सहभागी होणार आहेत, महाराष्ट्रातले आणि महाराष्ट्राच्या बाहेरचे. अ, ह्याच्यामध्ये, अ, जो सायंटिफिक कार्यक्रम आहे त्याच्यामध्ये वर्कशॉप्स म्हणजे वेगवेगळ्या तऱ्हेचे वर्कशॉप्स ज्याच्यामध्ये एज्युकेशनल बेसिकली सगळ्या ॲनेस्थेसिओलॉजीसाठी, अ, पेशंट मॅनेजमेंटच्या दृष्टीने जे एज्युकेशनल ॲक्टिव्हिटीज असतात त्या संबंधित असणार आहे. टॉपिक्स, लेक्चरचे टॉपिक्सही तसेच असणार आहेत. अ, आणि ह्याच्यामुळे continuous medical education C M E जे म्हणतो आपण तो, अ, हा प्रकार असणार आहे. अ, सगळ्या डॉक्टरांचा, सगळ्या ॲनेस्थेसिओलॉजिस्टचा, अ, इन्व्हॉल्व होण्याचा.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।